मुझे पृदेश महासचीव, हरियाना स्टेट की महासचीव, महीला महासचीव की पद्बे, निउक्त किया गया है राजनीती में आना क्या मकसद है, क्या सोच लेकर आप राजनीती में आना है ये मैं आपको बड़े क्लियर बोलना चाहूंगी कि मैं एक राजनीती ने, मैं चाहती हूँ कि इसको आप थोड़ा समाजनीती बोलें तो हो ज़्यादा बेटर है मेरे लिए और मैं सिरफ राजनीती राज के लिए नहीं, मैं समाज के लिए आना चाहती हूँ स्पेशली फॉर विमेन, जो उनके जो भी मुद्दे हैं, जो भी उनकी मुश्किलात हैं उन सब को, मैं चाहती हूँ कि मैं उनको लीड करूँ और मेरी तरफ से, पार्टे की तरफ से पुरी कोशिश रहे के हम उसको सॉल्ब भी करें सोच वही है, मैं एक समाज से वाकिया है, ना कि कोई राजनीती के परपस है, क्योंकि मैं कॉलिज टाइम में जब मेरा था, मैं कॉलिज प्रेज़ेंट रही हूँ तब से लेके अब तक मैं दादा जी, जो चौधरी देवी लाल जी हैं, उनसे बड़े इंस्पायर हूँ हमेशा से, तो वहां भी मैंने अपने, मतलब जो मेरी फ्रेंज वगेरा थी है, जो कॉलिज था, उसके लिए किया था, सुडेंट यूनिन के लिए भी मैं हमेशा बहू बने हूँ, और मेरे सो बाग गया है कि मैं इस परिवार में हूँ और मुझे ये मौका मिल रहे हैं, एक्शली मैं थोड़ा ये परिवाकर का मुद्दा छोड़ के, बेटर ये है कि जहां आपको अच्छा काम करने का मौका मिले, मैं नहीं मानती कि आपको जहां अच् करी की है राजमाराण, देखिए मैं फिर बहु पात मैं भोलों कि मुझे चुनाव लड़ने की ये ऐसी को इच्छा नहीं है, लेकिन हाँ, मुझे काम करने की इच्छा है, महिलाओं के लिए काम करने की मेरी हमेशा से इच्छा रही है, समाज में जो भी बुराईयां जो हम हमारी आ रहे हैं, इसके लिए आपने पहले भी सुना होगा, जैसे मेरे हस्बेंगें होने थोड़ा बनेशा मुक्ती की तरफ ताफी हो किया था, तो I was watching कि मैं जब से देख रही हूँ कि इसमें क्या है, सबसे ज़्यादा नुकसान किसका है, एक महिला, हाँ जी मौका मिलत हैं, जो हुकम होता है, मतलब जैसे जो मौका मिलता है, मैं उसको क्यों गवाँगी, यह तो साधान सी बात है, भी मैंने अभी आपको बोला कि अगर मुझे उस मंच पर जाके समाज की सिवा करने का मौका मिलता है, तो मैं जरूर जाओंगी, और राजनीती मतलब मैं एक ऐस करने की कोई बात है, मुझे मतलब यह सब बता चला है, और जुरूर होगा, वैसे मैं ऐसा नहीं है कि मेरे लिए कोई नहीं चीज है, मैं मेरे हस्बंड के इलेक्शन्स में भी घूमी हूँ, पिछले इलेक्शन्स में भी गई हूं साथ, मतलब जो होगा प्रोग्रम वो